जोस्तो अगर आप लेटी बल पर रिपेरिंग का काम करते हैं या फिर करने की सोच रहे हैं तो उसके लिए जो भी आप डियो भी या फिर एम से पीछ भी पर्चेस करते हैं उनमें भी बहुत सारी क्वालेटी होती हैं अरिजनल है लोकल है और एक मीडियम क्वालिटी की भी है यही सब आपको इस वीडियो पर पहचान करना बताऊंगा और सबसे पहले यही कहूंगा जो भी समन आप खरीद रहे हैं वह किसी ट्रस्टेड डीलर से ही खरीदियेगा और जिससे भी खरीद रहे हैं उसके बारे में आपको पूरी जानकारी होनी चाहिए उसके बाद ही आप उसे और करें और करने से पहले आप को यहीं चीज कहूंगा कि यद्या तो यह ब्तां की चीजए पर यहां फर यह वीडियो में आपको थुदा समय जानकारी दोँगा हो सखे तो इस वीडियो को форм Wildlife में क्योंकि यह चीज आपके life में बहुत ज़्याद काम आ सकते हैं अगर यह काम आप स्टार्ट कर रहे हैं अब यहां पर मेरे पास कुछ MCPCB भी है और DOB भी है और यहां पर एक इस टाइप के light भी है सभी में LED लगी हुई है अब LED की quality हमने पहचाननी कैसे है तेकिए सबसे पहल बल्ब की quality है और इसकी जो manufacturing quality है वो उस DOB से लाख गुना अच्छी है वो कैसे क्योंकि उस DOB में जो LED लगी होती है वो हलकी quality की होती है जरा सी heat सहन नहीं कर पाती है और वहां पर हो जाती है आप भले heat sink अच्छी लगाईए उसमें heat sink compound भी लगा लीजिए फिर भी आपकी खराब हो जाती है भई बल्ब की quality ही घटिया होगी आप कितना भी उसे प्रोटक के लिए कितना भी उसे आप heat रोकने के लिए उसे बचा लीजिए फिर भी आपकी खराब होगी ही ह कि तो यहां पर यह है original वाली आप इसके बल्ब देखिए और उसके बल्ब आपको दिखाना चाहूंगा सबसे पहले जो आपके डियोपी छोटी वाली आती है ना आप लोगोंने देखी होगी है अगर उसकी इमेज यावी लेबल हो तो आपको दिखाने के कोशिश करोंगा उस लोकल वाली या फिर घटिया क्वालिटी की डियोपी में इसे टैप के बल्ब लगते हैं अब आपको मैं इसको खोल के दिखाना चाहूंगा इसमें कौन से बल्ब लगते हैं चलिए मैं इसको पहले जल्दी से खोल लेता हो तो यहां पर मैं इसे खोल चुका हूँ वैसे ही बल्ब इसमें लगे हुए हैं इस बल्ब की आपने पहचान कैसे करनी है देखिए आप अगर इस बल्ब को द्यान से देखेंगे तो दो टुकडम बटी वी है उतनी ब्राइट नहीं है यह है लोकल वाली डियो भी में जो लगने वाली LED की पहचान अगर मैं इसे आप मैक्रो मोड में दिखाना चाहूं तो आप किलियर ली आपट देख सकते हैं इसकी पहचान क्या है देखिए यह इसकी पहचान है लोकल वाली की तो अगर यही आप खरीद रहे हैं तो सावधान रहिए यह आपकी ज्यादा दिन नहीं चलने वाली आप यहीं नहीं करेंगे यह मैंने 10 पीस ओर्डर करे थे जिसमें मेरे 8 पीस खराब हो चुके हैं एक ही दिन में 8 पीस खराब हो चुके हैं उन में वैसे खराबड़ी हुए कोई एक LED खराब हो गई तो यह सीरीज बंद हो जाती है इसमें यही प्रॉब्लम आता है एक LED खराब होने से पूरी सीरीज ब यहां पर देखिए, थोड़ा सा एषिन सुटा सा उसमें डार यलो आपको दिख रहा होगा, यह बाहर की जो लाइन है, यह आपकी AC की है, और अंदर की DC की है, तो DC में भी जो बलब लगे हैं, वो भी अच्छे हैं, और AC में गल लगे हैं, वो भी अच्छी quality के अच्छी को लगे हुए हैं एक और चीज आपको मैं यहाँ पर बता देता हो सबसे बड़ी चीज़ है बल्बी की क्वालेटी तो आपको बता दी दूसरी है ब्राइटनेस की प्रॉब्लम अगर आप ओरीजनल वाली डियो भी पर्चेस कर रहें तो उसमें ब्राइटनेस बहुत अची होत अपने नॉर्मल जो लोकल वाली डियो भी होती है उसमें देखा होगा नो वाट लिखा होता है लेकिन नो वाट के उसमें लाइट नहीं होती है कितनी होती है उसमें तीन वाट के बराबर लाइट नहीं होती है तीन वाट भी मैं गलत बता रहा हूं तीन वाट से कम-कम ही लाइट होती है आप लोगों ने देखाई वागए कितनी कम लाइट होती है और नवाट कि अकर हम इस वा इस डियोबी की बात करें एसी डिशी की तो इसकी लाइट उसकी लाइट से हजार गुना बहतर और अच्छी है तो यह चीजें आप ज़रू पैसा नहीं है अब बात कर देखिए वन टू हाँ दो टाइप की है यह अलग है यह अलग है अब यहाँ पर देखिए यह वाली आपकी मीडियम है यह बिल्कुल ओरीजिनल नहीं कहूंगा ओरीजिनल की अगर बात करूँ तो देखिए यह भी ओरीजिनल नहीं है लेकिन इसके जो बल्ब है और इसके हैं लेकिन इसकी performance आपको बहुत अच्छी मिलेगी मैंने आपको अल्री बता चुका हूं कि बल्ब फी अलग लग क्वालिटी के आते हैं दो टाइप के आपको बल्ब दिखा चुका हूं अब यहां पर अगर original की बात करें बिल्कुल original की तो यहां पर किसी भी LED बल्ब को आप ले लीजिए यह देखिए कंपनी का एक LED बल्ब है उसकी quality आप इसके बल्ब की quality देख सकते हैं और इसकी PCB की quality देख सकते हैं या आपकी MC PCB जो इसमें लगी हुई है आप किसी भी घर पर LED बल्ब है उसको उठा लीजिए अगर वो रिपैर नहुआ हो तो ठीक है सिसका है पै आपकी कभी भी खराब नहीं होती है लेकिन वह या तो देज लाइट में होती है या फिर आपका किसी और प्रब्लम से हो जाती है बैए हर किसी बल्ब की या फिर हर किसी चीज की एक अवधी होती है तो यह नहीं कोगा कि सबसे बैस होती है लेकिन वह original quality के आपको मिलेगी उसके बल्ब को आप देख लीजिए वह original होता है और यह है medium जो आपको मैंने भी दिखा यह है medium लेकिन यह original की टकर में रहती है इसकी performance बहुत अची है आप इसके बल्ब की पहचान कर लीजिए देखिए इस टाइप के इसमें बल्ब है इसकी पहचान आप कर लीजिए मिलेंगे और उसके अंदर की दो लगी रहें आपको रिखाया थी हो मिलेंगे वो आले बल्ब वाली LED या फिर मर लिजिए या तो आप ये वाली ले लिजिए या तो आप दूसरी क्वालिटी की दिखाता हूं ये वाली ले लिजिए ये भी अच्छी है उतनी अच्छी नहीं कहूंगा मीडियम क्वालिटी की है मैं आपको विस्तार से बता दिया सब के बारे में और एक तीसरी तो अगर आप यलो कलर देख रहें LED में और आपको इस पस्ट नहीं दिखा दे रहा उसके अंदर का तो समझ देख सकते हैं और बहुत ही डार्क यलो भी आप लेना चाहिए तो ले सकते हैं वह आपको सिसका पैनासोनिक वगरे में देखने के लिए मिल जाएगा जैसे की यह ऑरारे में अंदर कोछ भी नहीं दिखेगा हाँ गोर सब्सक्रेशाल साइस देख सकते हैं यह DC का लाइन है ए एक का लाइन है बाकि आपको इसको ले एक द्यो भी थोड़ा सा यल्लो कलर पर आती है जिसको वोर्म वाइड भी कहते हैं उसको भी आप ले सकते वह एच्छी में आते हो इसमें वाली अची हुछ इसलीए क्यों कीसमें इप कॉईल है इसमें इसमें के लिए मतलब इसमें आपको उससे भी अच्छा मिलेगा पस ज्यादा कुछ नहीं बस तीन या चार रुपे का अंतर है दोनुमें यही आपने देखना है वीडियो को एंड करने से पर एक चीज छोटी सी चीज आपको बताना चाहूंगा काफी लोग इसमें वाटेश क्या होगा तो MCPC कोई भी आप कर रहे हैं उसमें आप आपको लग रहा हो गया है पूरी है किसी काफी लोगों पता नहीं हो गया इसको तोड़के अलग अलग एक एक पीस करा जाता है जिनने पता नहीं है आप देख लिए क्योंकि काफी लोग एक पीस यह आपके बलब के पर लग जाती है इसमें बलब आपके नीजे जितने भी बलब उतने वाटेज आप लगा के चलिए एक दो तीन चार पांट छे साथ आठ नो दस मतलब नो वाट की आपकी MCPCB है यह MCPCB का वाट है ठीक है ना अगर एक एक बलब के वाट की बात करूं तो इस पर एक सूपर वीडियो मैंने बना के रखी वी आपको समझाने के लिए वो तरीका मेरा बहतर होगा उस वीडियो को मैं एंडी स्किन पर या फिर डिस्क्रिप्समें लिंक के देदूगा उसे देख लीजेगा यह सिर्फ मैं जो बता ना आपको MCPCB का वाट है अगर आप किसी एक LED बलब क वाट की बात करेंगे तो उसमें भी आप कंफूज हो जाएंगे इसलिए उस वीडियो को जरूर देख लेना यह आपकी 19 वाट के सम्धिंग की है और इसकी बात करूँ यह वाली आपकी कितने वाट के गिनिये बलब कितनी है चार साथ चार यह है तीन यह है चार तीन है बलब मिल जाएंगे जितने वाट कि लगभग उतने बलब उसके अंदर मिल जाते हैं एक एक वाट के सम्धिंग बाकी डीटेल से वाटेस को आइडेंटिफाई करने के लिए उस वीडियो को जरूर देख लेना बाकी इसमें भी आप गिन सकते हैं देखिए यहां से स्टार करते हैं एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो दस मतलब नो दस वाट के सम्धिंगा यह आपका डियो भी है प्रोट्री में लागे एक ही चीज में आपको बोलूँगा कि अगर काम कर रहे हैं इमानदारी से कर आप समान अच्छी अच्छा वाला लेके आते हैं तो इसम यह दो महने में इनको मगबाता रहता हूं मैं अब यह मत कहिए कि सर आपने कहां से मगवाया क्योंकि एक बार एक बंदे ने मेरे से पूछा था उसको मैंने अड्रेस बिता उसको गलती से उसको हलकी क्या पर मिल गये थे तो इसके लिए आपको खुद ही जाके अच्छी क् क्या ना होका मैंने आपको फैसान बता दी है थैक्यू पॉर वचिंग